जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ DEVELOP INDIA EXPRESS में। दोस्तों, sitamarhi से पटना जाने में लोगों को इतनी सारी दिक्कतें आ रही है कि पूछिए मत। यहां पर कैसे sitamarhi के लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, इसी बारे में हम यह एक छोटी सी रिपोर्ट लेकर आपके समक्ष आ गए हैं और उम्मीद है कि यह छोटी सी रिपोर्ट आपको पसंद आएगी। अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, शुरू करने से पहले एक निवेदन है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों, यदि आप sitamarhi से पटना जाना चाहे तो आप कैसे जाएंगे? जाने के लिए पहला साधन यह है ट्रेन, जो कि sitamarhi से होकर जाती है रक्सौल पाटलिपुत्र डेमू। दूसरा साधन यह है बस। दोस्तों, केवल यह दो साधन जिसमें sitamarhi से बस की भागीदारी 80% है और यही वजह है कि sitamarhi की 80% यात्री बस से ही पटना की सफ़र करते हैं। और जब एकमात्र सहारा बस पर भी लूटा जाने लगे तो लोगों को पटना की दूरी अंतहीन लगने लगती है। यदि आप इस समय sitamarhi से पटना जाना चाहे, बस का किराया देखें तो प्रति व्यक्ति 440 रुपये लिए जा रहे हैं, जो कि सामान्य दिनों से 240 रुपये अधिक है। और muzaffarpur का भाड़ा देखें तो प्रति व्यक्ति 160 रुपये लिए जा रहे हैं। आखिर यह हो क्या रहा है, कैसे जाएंगे लोग? यह मनमानी किराया से बचने के लिए लोग ट्रेनों पर निर्भर हो जाते हैं। और जब sitamarhi से पटना की ट्रेनों की बात आती है तो मात्र एक ट्रेन ही चल रही होती है sitamarhi के रास्ते, वो भी रक्सौल पाटलिपुत्र डेमू, जिसमें इतनी भीड़ होती है कि पैर तक रखने के लिए जगह नहीं होती। लेकिन इतनी सारी परेशानियां होने के बावजूद रेलवे नई ट्रेनें नहीं देती यहाँ से पटना के लिए। और हाल ही में एक मेमू ट्रेन दरभंगा पाटलिपुत्र चल रही थी, उसे भी एक महीने से बंद कर रखा है और न जाने कब यह ट्रेन वापस दौड़ेगी। आखिर कैसे पहुंचेंगे sitamarhi की यात्री, यह एक बड़ा सवाल है। और यही वजह है कि अभी भी sitamarhi से पटना काफ़ी दूर लगती है। बाकी अन्य शहरों के मुकाबले sitamarhi से काफ़ी कम संख्या में ट्रेनें चलती है, जबकि यहाँ से पटना की यात्री ओवरलोड होकर जाती है, भर भर कर जाती है, फिर भी ट्रेनों की संख्या नहीं बढ़ती। दोस्तों, रेलवे को हो रही इस असुविधा को देखते हुए, इस परेशानियों को देखते हुए sitamarhi से डायरेक्ट नई इंटरसिटी की शुरुआत न करके jaynagar पटना इंटरसिटी को ही दरभंगा janakpur road sitamarhi muzaffarpur के रास्ते चला दिया जाने से भी इसका हल निकाला जा सकता है। और इसी के साथ साथ यहाँ से लोगों को 3 ट्रेनें मिल जाएंगी पटना जाने के लिए, जिससे बसों की मनमानी वाला किराया से छुटकारा मिल जाएगा। और इसकी गारंटी है कि रेलवे को उसके कमाई में कोई भी कमी नहीं आएगी, बल्कि और बढ़ ही जाएगी। दोस्तों, रक्सौल पाटलिपुत्र सुबह खुलती है, ठीक है। दूसरी jaynagar पटना इंटरसिटी 11 बजे करीब sitamarhi से खुले और तीसरी दरभंगा पाटलिपुत्र मेमू 3 बजे शाम को खुलती है, वो भी ठीक है। इस प्रकार से 3 ट्रेनें sitamarhi से पटना जाने के लिए मिल जाए तो बसों से छुटकारा मिल जाएगा sitamarhi वासियों को। दूसरा फ़ायदा यह भी होगा कि आज तक jaynagar sitamarhi आपस में कनेक्ट नहीं हो पाए थे, उसका भी कनेक्टिविटी बन जाएगी और आसानी से jaynagar के वासी भी sitamarhi और sitamarhi से jaynagar की यात्रा सुगम बन जाएगी। और यकीन मानिए कि यात्रियों की सहूलियत के साथ साथ रेलवे को भरपूर कमाई होगी और इससे यात्रियों की असुविधा घट जाएगी। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या इन 3 ट्रेनों की मदद से यहाँ के लोगों को हल मिल सकता है? क्या jaynagar पटना इंटरसिटी को वापस वाया sitamarhi होकर चलाया जाए और इसके चलाने से क्या क्या फ़ायदे होंगे, इसके संदर्भ में आपको क्या कहना है कमेंट में अवश्य बताइएगा। और यह छोटी सी रिपोर्ट आपको पसंद आया हो ज़रूर से लाइक कीजिएगा और साथ में शेयर भी अवश्य करिएगा। मिलते हैं आपसे फिर से किसी अन्य वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।